हेलो फ्रेंद्स वेलकम तो गार्ण टेप्स आम मीता बिश्णवी यह देखिए कितनी बड़ी लीफ है कितनी ब्यूटिफुल वेरिगेटेड लीफ है लीफ इन इटसेल्फ एक फोलिएज है यह जो डेकोरेटिव फोलिएज है इसका नाम है कलेडियम कलेडियम यह समर ग्रो मैं इसके फ्लावर में इसकी खुबसूरती इतनी ज्यादा नहीं है इसकी टेर इहां मतलुफ मेंจะ और प्न आप के निखलते हैं मगर इसके बर्भूश क्लेटेड एक यह तरख का है यह एक ऐना मैं में एक फोल में से अ एके प्लेन ग्रीन में तो यह कई टाइप के लीव्ज है डेकोरेटिव फोलिएज है बहुत ब्यूटिफुल लगता है यह फ्रेंज और इसकी ग्रो करना इसका केर करना सब कुछ बहुत इजी है इसके लिए क्या करना है हम लोगों को कलेडियम के बल्ब्स मिलते हैं काईपूरी फेब्स मिलने शुरू हो जाते है नरसरी में और एक एक करीब बल्ब या ट्यूबर्स करीब 5-10 रुपे कहीं 20 रुपे ऐसे मिलते हैं वेरी करता है 10-20 बीच में एवरेज लिए और एक बल्ब में से एक ही टाइप की लीव्ज निकलते है अगर इस तैप का और चाभी leaves किसी टैप की निखेंगे आगर आपने इस टाइप को छूझ के है बल्ब तो वह इसी टैप का निकलेगा तो एक बल्ब में एक ही टाइप की leaves निकलती हैं मगर बहुत सरी leaves निकलती हैं यह देखिए कि इसके एक मैंसे कई निकल रही है और इसको हम लोग इसके सो इसके तीबर को अम लोग फैब में लगा देते में उन में कभी भी आप इसको पिटिंग में लगा दिजेंग में और बहुत ज़ादा हाड इसमाई मत बनाई यह अ ऑट कोई फंगस आ गया है आपका नर्सरी से तो वो taken care of हो जाए तो यह सब डालके आप इसको फैब में इसकी बद इसको लगा दीजिए यह में जून में खुब अच्छे से इसकी फोलिएज हो जाएंगी बड़ी-बड़ी लीव्ज हो जाएंगी और यह बहुत सुन्दा लगने लगेगा और यह पूरी समर्ज खुब अच्छा लीव्ज डेकोरेट करती रहेंगी आपकी गार्डन को और जाके यह सर्दियों में जब डिसमबर नवंबर जब बहुत ठंड हो जाती है फ्रॉस्ट हो जाता है तब यह थोड़ा खतम होने लगता है यहां से यह गलने लग बचेश को एकम एकटा लिव्ज बी डॉह जाती है और इसकी या इस आसे काट कर यह बिल्ग को स्टोर कर सकते हैं स्टोर करने का तरीका भी ने बतांगी जिसते की आपके कभी भी यह खराब नहीं होगे वो वीडियो के end में मैं जरूर बताऊंगी आपको तो ये ये वाले plant का care बहुत simple है अगर आप इसको जमीन पे लगाते हैं फिर तो care बहुत easy है और अगर आप इसको pot में लगाते हैं तो well-drained soil रखनी है और इसके गमले को pots को थोड़ा moist रखिएगा क्योंकि ये थोड़ा moisture like करता है ये sun loving है क्योंकि summer plant है मगर बहुत ज़्यादा sun से ये इसके edges dry होने लगेंगी और इसके leaves की खुबसूरती थोड़ी कम हो जाएगी तो इसको थोड़ी shaded area में रखिए shade में रखिए plant के नीचे, पेड के नीचे या net के नीचे जब बहुत गर्मी हो और जब थोड़ा ठंड का मौसम शुरू हो जाए तब इसको आप भार भी रख सकते मगर जब बहुत ज़्यादा ठंड शुरू जाती नहुमर December में तब ये खतम होने लग जाकता है अच्छा मैं आप इसके बारे में बोल रही थी कि आप इसके bulbs को कैसे store करें इसके bulbs को आपको store करने का ये तरीका है आप इसको यहां से सूखने देंगे पहले let the plant dry जब यह सूख जाएगा पूरा तो यहां से काट दीजे इसको और इसको एकदम cool dry place में या तो ऐसे ही रख सकते हैं या फिर मैं क्या करती हूँ coco pitt लेती हूँ और उसको सूखे को में सूखे को co co peut लेके कागज में लपेट के उसके अंदर डालके रख देते हूँ और अगर आप इसको जमीन पर छोड़ना चाहते हैं तो यह जमीन पए भी कई वर बच जाते हैं बल्म्स और अगर अगर आप घर में स्टोर करते हैं तो सनलाइट से दूर अगर थोड़ा सा फंगी साइड है आपके पास अगर तो थोड़ा सा फंगी साइड कोको पीट में मिक्स कर दीजें ताकि कोई फंगल इसमें अटैक बल्ब्स में ना हो तो थैंक यू फ्रेंज आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा अच्छा लगा तो आप अपने फ्रेंज के साथ शेयर करिए लाइक करिए और क्यल एडियम का यह वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू